Hello guys, welcome back to my channel THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL and welcome back to my another video guys, जिसमें आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ cuffsnlashes की आई लैशेस का रिव्यू, जो कि थी newly launched eyelashes from the brand cuffsnlashes itself guys. तो मैं इस वाले ब्रांड की आई लैशेस का आज आप सबके साथ इन डेप्थ रिव्यू शेयर करने वाली हूँ कि ये वाली आई लैशेस कैसी हैं एंड uh, ये वाली ओरिजिनल हेयर हैं या कौन से हेयर हैं, ये सब कुछ आपको मेरी इस वाली वीडियो में देखने को मिल जाएगा गाइज। सो गाइज, मेरी इस वाली वीडियो पे बढ़ने से पहले अगर आप सबने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज गाइज जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका नाम है THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL and उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा गाइज, आप उस पर भी हिट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियोस की अपकमिंग नोटिफिकेशंस हो वो आप सबको मिलती रहे गाइज। तो अभी चलते हैं फटाफट से वीडियो की तरफ। एंड मैं इसकी आई लैशेस के साथ साथ इसकी आई लैश ग्लू भी लॉन्च करी है cuffsnlashes वालों ने, मैं उसका भी रिव्यू अपनी इसी वाली वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मुझे कैसी लगी ये वाली आई लैशेस एंड इसकी जो आई लैश ग्लू है वो कैसी लगी। So guys, here is the box जिसमें मेरे पास आई लैशेस ही आई लैशेस हैं। एंड अगर आप सबने मेरी अनबॉक्सिंग नहीं देखी है ना cuffsnlashes की, जिसमें मैंने न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग करी थी, अगर आप सबने वीडियो नहीं देख ली देखी है तो आप जाके चेक कर लेना, क्योंकि मैंने उसमें बताया है कि मैंने कितनी आई लैशेस परचेज करी हैं इस वाले पर्टिकुलर परचेज में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी चीजें हैं वो मैं साइड पर रख देती हूँ एक बार। So guys, I have all shades of, या आप कह सकते हो all names of eyelashes with me guys. जो भी cuffsnlashes ने आई लैशेस लॉन्च करी हैं वो सारी की सारी आई लैशेस मेरे पास यहाँ पे मौजूद हैं इसी टाइम पे। And there is one more. <laughs> तो ये वाली 24 आई लैशेज हैं गाइस जो मेरे पास हैं। वैसे मेरे पास ये 23 आई लैशेज हैं, 24th आई लैश थी जो मैंने अपनी सिस्टर को दे दी थी, उसे काफी ज्यादा पसंद आई थी वो वाली आई लैश, तो मैंने उसे रखने को दे दी थी, बट आप सबको देखने को मिल जाएगी कि वो वाली आई लैश कैसी है। तो guys these are the 23 eyelashes with me right now. And जो वो वाली आई लैश थी उसका भी आप सबको जब मैं शेयर करूंगी आई लैशेस का क्लोजअप आपको उसमें देखने को मिल जाएगी कि वो वाली आई लैश कैसी दिखती है गाइज। सो गाइज, अगर मैं इसकी पहले तो बात करूंगी मैं इसकी पैकेजिंग की, आई लैशेस की। सो आई लैशेस की अगर मैं पैकेजिंग की बात करूं तो ये है बेबी पिंक कलर की कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है यहाँ पे, एंड बहुत ही क्यूट वाली पैकेजिंग है। मैं ये नहीं कहूंगी कि ये ड्यूरेबल है पैकेजिंग, क्योंकि मुझे लगता है इतनी ज्यादा ड्यूरेबल वाली पैकेजिंग ये नहीं है, बट अदरवाइज अगर आप ध्यान से रखोगे ना इस वाले पर्टिकुलर इस वाले बॉक्स को, तभी आ, आप इसे स्टोर करके रख पाओगे। अदरवाइज ये वाला जो बॉक्स है ना बहुत जल्दी आपसे टूट वाट जाएगा, क्योंकि मेरे साथ तो ऐसा ही हुआ है। एंड यहाँ पे जो लगा हुआ है, यहाँ पे प्लास्टिक का लगा हुआ है, जहाँ से हमारी आईलैश जो है वो सी थ्रू होती है, हम देख सकते हैं। जो मेरे हाथ में आई है इस टाइम आईलैश वो है बिर। तो इन्होंने क्या करा है ना, सिटीज के नेम्स पे रखी हैं आई लैशेज के नेम्स, तो काफी इंटरेस्टिंग लगे मैं मुझे वैसे इन आई लैशेज के नेम्स। तो मैं इसकी आप सबको बता देती हूँ, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस पीछे मेंशन करी हुई हैं कि क्या इंस्ट्रक्शंस है इसकी। गाइज यहाँ पे ना जो ये वाली आई लैशेज है, वैसे किसी भी आई लैश पे ये नहीं लिखा होता कि इसे हम वाटर से रिमूव नहीं कर सकते। वैसे तो ये अंडरस्टूड ही है गाइज कि वाटर से तो इसकी आई लैश ग्लू या आई लैशेज जो हैं वो साफ नहीं होंगी, तो आपको माइसेलर वाटर लेके इन वाली आई लैशेज को आराम से क्लीन कर सकते हैं गाइस, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और बैंड से मैंने वैसे भी एक शॉर्ट वीडियो अपनी डाली थी कि आप कैसे आई लैशेज से ग्लू को रिमूव कर सकते हैं, आप वो देख सकते हैं। मेरी वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल होगी अगर आप सबको अपनी आई लैशेज को, मतलब फेक आई लैशेज को क्लीन करना होता है तब के लिए। तो guys this is the thing. And जो इसकी एमआरपी है वो है वन नाइन नाइन रुपीज, और अगर आप टू लेते हो या टू से ज्यादा लेते हो तो आपको ये वन फोर्टी नाइन की मिल जाएगी एक आईलैश पेयर। अगर मैं बताऊं तो काफी अच्छी डील लगी मुझे इस वाली आईलैशेस की। एंड अगर मैं इस आईलैश की बात करूं, जो कि मैं आपको बहुत ही क्लोजली दिखा देती हूँ, एक तो आईलैशेस काफी ज्यादा प्रिटी वाली आईलैश है, काफी लॉन्ग वाली, लेंथ काफी अच्छी है इस आईलैश की। एंड दूसरा अगर मैं इसके हेयर्स की बात करूँ ना, तो छूने पे बिल्कुल भी प्लास्टिक हेयर्स नहीं लग रहे हैं गाइज। एंड ये सिंथेटिक हेयर्स हैं जहां तक मुझे पता है। एंड गाइज काफी ज्यादा सॉफ्ट लग रहे हैं, लाइक हेयर ही लग रहे हैं, जैसे ओरिजिनल हेयर्स होते हैं वैसे वाले हेयर ही लग रहे हैं वैसे इसमें। मैं इसको यहाँ से निकालती हूँ एंड इसका बैंड दिखा देती हूँ। काफी पतला सा बैंड है इसका। आई होप कि आप सबको बैंड दिख रहा है गाइस। बहुत ही पतले वाला बैंड है और ये वाला जो बैंड है ना गाइस, बहुत ज्यादा सॉफ्ट वाला बैंड है। तो मुझे नहीं लगता कि ये वाला बैंड जो है किसी के भी आई पे चुभने वाला है, क्योंकि कुछ आई लैशेज ऐसी होती हैं जिस पे ना जो बैंड्स लगे होते हैं ना वो काफी ज्यादा ना थिक होते हैं एंड काफी ज्यादा चुभने वाले होते हैं। तो वैसी वाली चीज मुझे इस वाली आईलैश में तो नहीं लग रही अभी। तो this is the first eyelash जो कि है बिर cuffs cuffsnlashes की। एंड मैं आप सबको दिखाती हूँ एक वैम्पी आईलैश है जो कि है खजुराहो कुछ समथिंग, मुझे प्रोनाउंसिएशन नहीं आती है, खजुराहो है कुछ। तो ये कुछ वैम्पी लुक देने वाली आई लैशेज है, काफी प्रिटी वाली आई लैश है ये वाली। एंड अगर मैं बात करूं श्रीनगर की, वो बिल्कुल ही नॉर्मल, अगर आप कहीं पे जाना है, पार्टी वगैरह में जाना है ना, तो ऐसी वाली आई लैशेज आप आराम से कैरी कर सकते हैं। तो these eyelashes are also very very cute eyelashes.
तो अभी बात कर लेते हैं आईलैश ग्लू की, जो कि है अगेन cuffsnlashes की। ये है लैश ग्लू। इसका जो प्रोडक्ट मिल रहा है सिक्स एम एल का प्रोडक्ट है गाइज, और यहाँ पे आप सबको एम आर पी मिल जाएगी जो कि है टू फिफ्टी रुपीज। बाकी मुझे टू फिफ्टी में नहीं मिली है, मुझे फ्री में मिली है ये वाली आईलैश ग्लू। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है जो अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन है एंड एक्सपायरी डेट ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। तो आपको ये थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ मिल रही है इस वाली आईलैश में एंड आईलैश ग्लू में, एंड काफी अच्छी क्वांटिटी में है ये वाली आईलैश ग्लू। एंड सबसे एक मैं अजीब बात कहूँ या कहूँ अच्छी बात, <laughs> मुझे नहीं पता कि कौन सी बात कहूँ मैं उसे। तो इसका जो वॉन्ड है ना, वो मैंने जितनी भी आज तक eyelashes eyelash glues use करी है ना, उससे बिल्कुल डिफरेंट वॉन्ड है। And this is a doe foot applicator wand. I don't know कि क्या उन्होंने सोच के ये वाला डो फुट एप्लीकेटर रखा है आईलैश ग्लू में। I don't know behind the story of this doe foot applicator. जो ये वाली आईलैश ग्लू है ना, मैंने अपनी सिस्टर पे यूज करी थी, तो तब इतनी ज्यादा उस पे ना टिकी नहीं थी उसकी आईलैशेस इस वाली ग्लू के साथ। I don't know कि क्या रीजन था। तो आज मैं खुद से टेस्ट करने वाली हूँ। उस दिन करवा चौथ था तो उसने सारा दिन इसी वाले ब्रांड की आईलैशेस को लगा के एंड इस वाले ग्लू के साथ आईलैशेस को लगाया था, तो करके मुझे थोड़ा सा आइडिया है। ये वाली मुझे आईलैश ग्लू, इसका फर्स्ट इंप्रेशन अगर मैं बात करूं तो मुझे इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा था। एंड अगर मैं इसके टेक्सचर की बात करूं, बहुत ही ज्यादा वाटरी टेक्सचर है इसका। आ, मैं आपको यहाँ पे करके दिखाती हूँ, ये देखो बहुत ही ज्यादा वाटरी टेक्सचर है गाइज। और मैंने जितनी भी इसे अप्लाई करी बार बार मैंने आ, उसका एक दो घंटे तक ही टिकी थी वो वाली आईलैशेस इस इस ग्लू के साथ। एक्चुअली आईलैशेस के साथ कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, but the problem was with the glue कि ये वाली ग्लू मुझे इतनी ज्यादा स्टिकी या इतनी ज्यादा कारगर नहीं लग रही थी उस टाइम पे, क्योंकि मैंने और भी ग्लूज यूज करी है ना, तो वो वाली ग्लूज ना आराम से मैं अगर पांच घंटे छह घंटे अगर मैं कहीं पे जा भी रही हूँ ना, तब भी मेरी आईलैशेस अपने आप से नहीं निकलती, मुझे खुद से निकालनी पड़ती हैं। तो वैसी वाली ग्लूज है मेरे पास। तो अभी मेरा इसके साथ फर्स्ट इम्प्रेशन इतना ज्यादा अच्छा नहीं रहा था इस वाली आईलैश ग्लू के साथ। बाकी अभी मैं खुद पे यूज करूंगी तभी मुझे ज्यादा पता चलेगा कि कैसी है ये वाली ग्लू। तो अभी फटाफट से आईलैशेस को अप्लाई करती हूँ मैं अपने हिसाब से आईलैश को। आपको गाइज आईलैशेस कैसे अप्लाई करनी है वो भी मैंने अपनी वीडियो में आप सबके साथ शेयर करा हुआ है। अगर आपको आईलैशेस अप्लाई नहीं करनी आती है तो you can check out my that video, उसमें आप सबको बहुत ही डीपली मैंने बताया हुआ है कि आप आईलैशेस कैसे अप्लाई कर सकते हैं गाइस। तो अकॉर्डिंग टू योर आईलिड आप देख लो कि कितनी आईलैश आपके सेट आ जाएगी, तो उस हिसाब से आप कट कर सकते हो आईलैशेस को। तो अभी आप फटाफट से देख लीजिए सारी की सारी आईलैशेस कैसी दिखती हैं। तो ये रियल हेयर की आईलैशेस बिल्कुल भी नहीं है, बट ऐसा भी नहीं है कि आपको रियल हेयर्स का इफेक्ट नहीं देंगी।
सो गाइज़ मैं आई लैशेज अप्लाई करने के लिए यूज़ करने वाली हूँ ये वाली लोनावला शेड जो कि ऑलरेडी मेरे एक हाथ में है। काफ़ी अच्छी आई लैश लगी मुझे ये। यहाँ से आप सब देख सकते हैं, यहाँ पे छो छोटी से होती होती बड़ी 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 एंड सबसे बड़ी हो जाती है यहाँ पे। तो आई लैशेज काफ़ी अच्छी प्रिटी वाली आई लैशेज हैं ये। सो गाइज जो इसकी ना साइड पे एजेस ज़्यादा होती है ना, वो वाली चीज़ मैंने काट ली है एंड अभी मैं इस पर अप्लाई करूँगी ग्लू एंड Shit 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 shit. And this is what happened with me. मेरे न्यू सूट के ऊपर गिर गई है ये पूरी की पूरी एंड <laughs> ये वाइट कलर की आप देख लो। But I am very very disappointed. I don't know कैसे ये हुआ, पता नहीं मेरे साथ क्या होता है हर बार ना। And I will apply this. वैसे मुझे ये वाला आइडिया भी अच्छा लगा इनका, वो कहते हैं ना वाटरी वैसे वाली है ये। बाकी I don't know how it work on me. इन्होंने इंस्ट्रक्शंस लिखी हुए हैं कि आपको ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड्स तक वेट करना है and then you have to apply this eyelash. थोड़ी सी ग्लू उतनी देर तक ना सूख जाती है guys, which is good thing. हल्की हल्की सी सूखी होगी ना तो ज़्यादा अच्छा काम करती हैं ये। इसका जो बैंड है ना काफ़ी ज़्यादा पतला एंड काफ़ी सॉफ्ट वाला बैंड है, मतलब इतना ज़्यादा पतला भी नहीं है कि एक बिगिनर काम ना कर सके इस वाली आई लैशेज के साथ। लोनावला वाली आई लैश आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस। तो ये वाली आई लैशेज ना जैसे बिगिनर्स हो गए या आपको किसी छोटी मोटी पार्टी या फंक्शन में जाना है एंड आप चाहते हो आप आई लैशेज लगा के जाओ, तो ये उस काइंड की आई लैशेज है। एंड आप देख सकते हैं आई लैश कितना गेम चेंजर है एंड काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे ना। आई लैश काफ़ी ज़्यादा हल्की लग रही है अपने आईज पे लगी हुई, तो अच्छा लग रहा है फिलहाल तो। उस दिन भी ना ये प्रॉब्लम सिर्फ इनर कॉर्नर से आई थी और आज भी मुझे इनर कॉर्नर्स पे ही आ रही है प्रॉब्लम। बाकी मैं आ, काफ़ी बार अभी यूज़ करना पड़ेगा एंड then मैं इसके बारे में बता सकती हूँ आई लैश ग्लू के बारे में। एनीवे uh, मैं आप सबको आई लैशेज़ के बारे में बता दूं, आई लैशेज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं एंड आप सब देख सकते हैं कि जो I look करी है ना उसकी गेम ही चेंज कर दी है आई लैशेज़ ने। तो इतना ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं आई लैशेज़, जब हम पूरा मेकअप कर ले एंड सिर्फ आई लैशेज ना हो हमारी आईज पे तो कितना डिफरेंस लगता है एज कंपेयर टू जब हमारे आई लैशेज लगी होती हैं गाइज। सो गाइज मुझे ये वाली आई लैशेज बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है cuffsnlashes की। सारी की सारी आई लैशेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। इनके जो हेयर्स हैं वो रियल हेयर्स नहीं हैं गाइज, मैं अगेन आप सबको बता दूं ये सिंथेटिक हेयर्स होते हैं, वो वाले हेयर्स हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता अप्लाई करने के बाद कि मैंने कोई आर्टिफिशियल सी आई लैशेज अप्लाई कर रखी हैं। तो मुझे ये वाली चीज़ इन वाली आई लैशेज में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, काफ़ी कॉम्प्लीमेंट कर रही है मेरी I look को ये वाली आई लैशेज एंड मुझे सारी की सारी आई लैशेज ही काफी ज्यादा पसंद आई हैं cuffsnlashes की। यही रीजन था कि मैंने cuffsnlashes की सारी की सारी आई लैशेज मंगवाई थी, क्योंकि I trust on cuffsnlashes guys, क्योंकि मुझे पता है उनके जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो मेड इन इंडिया होते हैं। एंड स्पेशली गाइज मैं आप सबको बता दूं, ये वाली जो आई लैशेज है ये अकेली को छोड़ के बाकी सारे के सारे जो cuffsnlashes के प्रोडक्ट्स हैं वो मेड इन इंडिया हैं। ये उन्होंने चाइना से इंपोर्ट करवाई हैं ये वाली cuffsnlashes की आई लैशेज। अदरवाइज सारी की सारी उनकी जो भी प्रोडक्ट्स हैं ना वो सारे के सारे मेड इन इंडिया वाले प्रोडक्ट्स हैं, क्योंकि ये वाली आई लैशेज नहीं बन पा रही थी। मतलब मैं तो कौन होती हूँ ये बात कहने वाली, मैंने उनकी वीडियो देखी थी तभी मुझे पता चला था कि मतलब बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है आई लैशेज को भाई बनाना। So hats off to nidhi katiyar, जो कि उन्होंने इतनी अच्छी आई लैशेज अगेन बनवाई एंड काफी अच्छी हैं ये वाली आई लैशेस, मुझे काफी ज्यादा पसंद आई। एंड डेफिनेटली गाइज आप सबको ये वाली आई लैशेस, ये वाला वेरिएंट नहीं कोई भी वेरिएंट ले लो गाइज, आपको ट्राई करके जरूर देखना चाहिए। काफी ज्यादा कंफर्टेबल है आईज पे, मुझे बिल्कुल भी हैवीनेस फील नहीं हो रही आईज पे इसे अप्लाई करने के बाद, तो मुझे काफी ज्यादा पसंद आई एंड काफी इंप्रेसिव लगी ये वाली आई लैशेस। और मैं आईलैश ग्लू का ना आप सबको थोड़े टाइम तक मुझे यूज करने दीजिए and then I will definitely tell you about this eyelash glue कि ये वाली आईलैश ग्लू कैसा काम करती है, क्योंकि एक बार में किसी भी चीज को जज करना is not a right thing. तो मैं इसे पहले ट्राई आउट दूंगी काफी बार and then I will definitely tell you about this cuffsnlashes की आईलैश ग्लू की ये कैसी है, आपको कैसी लगी मेरी ये वाली वीडियो आप जरूर बताना गाइज। सो गाइज अगर आप सबको मेरी ये वाली cuffsnlashes की जो न्यू लॉन्च आई लैशेस थी इसकी आप सबको रिव्यू कह लो, मेरा इंप्रेशन कह लो इन वाली आई लैशेस पे, ये आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो please hit the like button on my this video and also share my this video to your family members and your friends and please subscribe To My Channel guys, जिसका नाम है THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL। एंड उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा गाइज, आप उस पर भी हिट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियोस की अपकमिंग नोटिफिकेशन हो वो आप सबको मिलती रहे गाइज। तो अभी मैं जल्दी ही मिलूंगी आप सबसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye guys and thank you.